दोस्तों, आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने ब्लॉगर पे कैसे सेटिंग करें कि आपका ब्लॉग पोस्ट गूगल में सर्च करे और रैंक करे। दोस्तों, बहुत से लोग मुझे सवाल करते रहते हैं, बस आज मैं उनके सवालों के जवाब देने जा रहा हूं कि कैसे आप अपने ब्लॉग पोस्ट को सर्च में ला सकते हैं, ऐसा क्या करेंगे, कैसे सेटिंग करेंगे, ये सारा बताऊंगा मैं आपको इस वीडियो में। दोस्तों, इस वीडियो में बने रहिएगा और वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, नोटिफिकेशन ऑन करके ऑल पे क्लिक कीजिएगा ताकि आपको आने वाले वीडियोस की जानकारी मिलती रहे। नमस्कार, मैं हूं विशाल और स्वागत है आपका मेरे YouTube channel guru gyan the knowledge में। दोस्तों, जैसा कि आपने थंबनेल में पढ़ ही लिया होगा कि आज मैं आपको क्या बताने वाला हूं। जी हां, आज मैं आपको एक बार फिर से, जी हां, मैंने पहले भी इस पर एक वीडियो बनाया है, उस वीडियो का लिंक आपको आई बटन पर मिल जाएगा और डिस्क्रिप्शन में भी उस वीडियो का लिंक मिल जाएगा। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो उस वीडियो को जाके देखिए कि कैसे आप अपने ब्लॉग पोस्ट की सेटिंग कर सकते हैं, यानी ब्लॉगर पे किस तरह से आप थीम लगा सकते हैं, किस तरह से सेटिंग कर सकते हैं। पर दोस्तों, काफ़ी लोग परेशान होते हैं कि आ, समझ नहीं आता है उनको, जो नई नई ब्लॉगिंग शुरू करते हैं उन्हें समझ नहीं आता है कि कैसे सेटिंग करनी चाहिए, क्या करना चाहिए, कैसे साइट मैप सबमिट करना है, ये सारी कुछ जानकारियां मैं आपको इस वीडियो में दूंगा। तो दोस्तों, उससे पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो जाके वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, नोटिफिकेशन ज़रूर ऑन कीजिएगा ताकि आपको आने वाले वीडियोस की जानकारी मिलती रहे। और बढ़ते हैं सीधा लैपटॉप की स्क्रीन पर।
दोस्तों, आज मैं आपको बताने जा रहा हूं कि आप अपने ब्लॉगर की या आप अपनी वेबसाइट की सेटिंग कैसे कर सकते हैं, क्योंकि दोस्तों बहुत सारे लोग मुझे इंस्टा पे या कमेंट्स में पूछते रहते हैं कि सर ये प्रॉब्लम नहीं हो रही है सॉल्व, ये प्रॉब्लम आ रही है, बहुत सारी प्रॉब्लम्स हैं जो उन्हें फेस करनी पड़ती हैं। तो देखिए दोस्तों, सबसे ज़्यादा मेन जो प्रॉब्लम है वो आती है हमें कुडंट फैच की। जी हाँ, कुडंट फैच। अब दोस्तों उसे कैसे हल करेंगे, तो उसके लिए देखिए दोस्तों मैं आपको बता दूं कि सबसे पहले तो आपको अपनी वेबसाइट पर कुछ एक पेज जनरेट करने होंगे। जैसे पेज दोस्तों ये देखिए, ये मैंने लिख रखे हैं प्राइवेट पॉलिसी, डिस्क्लेमर और कॉन्टैक्ट अस। अब दोस्तों ये जो पेजेस हैं ये एक ब्लॉग पेज है और यहाँ पर भी देखिए, यहाँ पर भी पेज अगर मैं बताऊँ आपको तो यहाँ पर भी अबाउट अस का पेज है। ठीक है दोस्तों, अब दोस्तों मैं आपको वेबसाइट दिखा देता हूँ। ये देखिए, ये हम अपनी वेबसाइट को ओपन कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, यहाँ आपको ये दिखेगा होम, अबाउट अस, कॉन्टैक्ट और प्राइवेट पॉलिसी। दोस्तों आपको मोनेटाइजेशन से पहले इन चीज़ों को यहाँ ऐड करना होगा। ठीक है दोस्तों, जब तक आप इन्हें ऐड नहीं करेंगे आपकी वेबसाइट मोनेटाइजेशन के लिए अप्रूवल नहीं मिलेगा, यानी एडसेंस अप्रूवल नहीं मिलेगा। तो दोस्तों आप क्या कीजिएगा, इन सबको ऐड कर लीजिएगा। अगर कैसे ऐड करेंगे, कॉन्टैक्ट, अबाउट, प्राइवेट पॉलिसी, ये सब कैसे लिखेंगे ये मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बता दूंगा। देखिए दोस्तों, अब ब्लॉगर पे आते हैं तो आप सेटिंग्स में जाइएगा। देखिए दोस्तों, सबसे पहले मेन सेटिंग्स जो होती है हमारी वो होती है टाइटल की, कि आपका टाइटल जब भी आप ब्लॉग नया क्रिएट करते हैं तो आपको टाइटल देना बहुत ज़रूरी होता है। फिर दोस्तों आपका आ जाता है डिस्क्रिप्शन। जिस भी टॉपिक पर आप अपनी ब्लॉग, अपनी वेबसाइट आपने तैयार की है उसकी आपको यहाँ डिस्क्रिप्शन ऐड करनी पड़ती है। लैंग्वेज देखिए दोस्तों, ब्लॉग लैंग्वेज यहाँ यूनाइटेड किंगडम है, तो आप अगर हिंदी में है तो आप यहाँ हिंदी लिख सकते हैं। ठीक है दोस्तों, चलिए हम इसे, मैं भी इसे सेट कर ही देता हूँ, हिंदी में कर देते हैं इसको और सेव कर देते हैं। ठीक है दोस्तों, ये देखिए यहाँ हिंदी हो चुका है। अब देखिए अडल्ट कंटेंट नहीं है हमारा कोई भी दोस्तों, ये अभी आपके आ, मतलब का नहीं है। और देखिए यहाँ आता है प्राइवेसी, तो ये ऐसा आपका ऑफ होगा, आप इसे यहाँ ऑन कर दीजिएगा। ठीक है दोस्तों, ये देखिए सेटिंग सेव्ड सक्सेसफुली, इसे ऑन कर दीजिएगा। ब्लॉग एड्रेस, ये आपका जो आप बनाते हैं ब्लॉग पोस्ट, तो ये आपका एड्रेस बन जाता है, जैसे हेल्थ विद गुरु ज्ञान मेरा है दोस्तों। और इसके बाद नीचे दोस्तों आप आएंगे, अगर आपको देखिए यहाँ डोमिन है, अगर आपने डोमिन परचेज कर लिया है तो आप यहाँ अपने डोमिन को लगा सकते हैं। जैसे ये मेरा डोमिन मैंने गो डैडी से परचेज़ किया है। आप कैसे डोमिन परचेज़ करेंगे गो डैडी से या किसी और वेबसाइट से, वो मैं आपको सारा इसमें बता दूंगा। ठीक है दोस्तों, तो उसके बाद दोस्तों यहाँ देखिएगा ये एक सबसे मेन सेटिंग है। ये देखिए एच टी टी पी एस की जो सेटिंग है, इसे आप दोस्तों यहाँ बंद होगा, इसे ऑन ज़रूर कर दीजिएगा। ये दोनों ही दोस्तों आपकी यहाँ अनेबल होगी, इसे मतलब डिसेबल होगी, इसे अनेबल कर दीजिएगा। यहाँ देखिए स्टेटस अवेलेबल आना चाहिए, ये ध्यान रखिएगा। यहाँ पर जो आप देख रहे हैं ये स्टेटस अवेलेबल आना चाहिए यहाँ। ठीक है दोस्तों, उसके बाद दोस्तों आप थोड़ा सा नीचे आ जाएंगे स्क्रॉल कर कर, तो देखिए यहाँ आपको ये सारा डोमेन के ऑथर वगैरह ये सारा कुछ ऑटोमेटिकली ही सेट हो जाता है। अब दोस्तों यहाँ आता है पोस्ट, कि आप अपने ब्लॉग पोस्ट पे कितनी पोस्टें शो करना चाहते हैं। जैसे मैंने आठ रखी हैं, चलिए इसे दस कर देते हैं और दस कर देंगे, यहाँ हम सेव कर देंगे। ठीक है दोस्तों, ये देखिए मैं आपको दिखा देता हूँ, जैसे एक दो तीन चार पाँच छः और सात। ठीक है दोस्तों, अब मैंने क्या किया है, दस पोस्टें, तो मैं यहाँ इसे रिफ्रेश कर देता हूँ। देखते हैं अब कितनी पोस्टें शो हो रही हैं दोस्तों। ये देखिए फ़िलहाल दोस्तों इस पे एक्चुअली कम ही पोस्टें हैं, तो इसीलिए यहाँ ये पोस्टें कम शो हो रही हैं। ठीक है दोस्तों, तो उसके बाद ये आप, आपकी मर्जी है कि आप कितना सेट करना चाहें। ठीक है दोस्तों, इमेज यहाँ देखिए इमेज लाइट बॉक्स है दोस्तों, इसे भी आप यहाँ ऑन कर दीजिएगा। ठीक है, उसके बाद थोड़ा सा नीचे आएंगे, यहाँ देखिए कमेंट्स है, इसे छोड़ दीजिएगा। अब ये ऑटोमेटिकली ही होता है दोस्तों। और हाँ, एक ये आता है नीचे फॉर्मेटिंग। जब ये फॉर्मेटिंग आता है दोस्तों तो यहाँ टाइम जोन आप अपनी लोकेशन जिस भी कंट्री से आप हैं, इंडिया से हैं, पाकिस्तान से हैं, बांग्लादेश से हैं, नेपाल से हैं, श्रीलंका, किसी भी आप कंट्री से हैं दोस्तों, तो आप यहाँ उस कंट्री का टाइम जोन सेट करके इसके टाइम सेट कर सकते हैं। डेट फॉर्मेट ये ऑटोमेटिकली हो जाता है, ठीक है दोस्तों। उसके बाद दोस्तों यहाँ आता है मेटा टैग्स। अब मेटा टैग्स देखिए, अनेबल सर्च डिस्क्रिप्शन, ये देखिए दोस्तों जब आप यहाँ कोई सर्च यहाँ डिस्क्रिप्शन लिखते हैं तो उसमें ऑप्शन आता है सर्च डिस्क्रिप्शन का। अगर आप इसे यहाँ ऑन कर देंगे दोस्तों तो ये आपका यहाँ ऑन होना दिखना शुरू हो जाएगा, ठीक है। इसे आप यहाँ लिख भी सकते हैं और अपनी हर पोस्ट का एक डिस्क्रिप्शन लिख सकते हैं। जैसे ये देखिए, ये मैं आपको दिखा दूं कि ये जो दिखता है, ये नीचे जो कुछ एक हेडिंग्स दिखती हैं दोस्तों, ये होते हैं हमारे डिस्क्रिप्शन, सर्च डिस्क्रिप्शन जिसे कहते हैं, ठीक है दोस्तों। तो ये आप यहाँ लिख सकते हैं। उसके बाद दोस्तों ये एरर ये सारा ये ऐसे ही रहेगा, थोड़ा सा और नीचे आएंगे तो देखिए दोस्तों एक मेन सेटिंग है जिसकी वजह से आपका कुडंट फैच का एक बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम रहती है लोगों को, कि उनका जब वो साइट मैप के लिए सबमिट करते हैं तो उनका साइट मैप सबमिट नहीं होता है। देखिए दोस्तों यहाँ पर आपको इसे ये enable custom robot T X T dot T X T इसे आप अनेबल कर दीजिएगा। अब custom robot dot T X T पे जाके दोस्तों आप यहाँ ये लिख दीजिएगा, इसका मैं लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अगर आप चाहते हैं तो आप हमें इंस्टा पे फॉलो कर सकते हैं, वहाँ पर हम मैं आपको ये प्रोवाइड करवा दूंगा। साइट मैप आप कैसे जनरेट करेंगे, ये देखिए यहाँ मेरी वेबसाइट का नाम है, ये सारा कुछ, ये हमारा साइट मैप यहाँ जनरेट हो चुका है, ठीक है। ये इसे भी enable custom robots header tags, आप इन्हें भी अनेबल कर दीजिएगा। उसके बाद दोस्तों ये देखिए होम पेज टैग्स आता है, इसे क्लिक करेंगे तो सबसे पहले आप देख लीजिए यहाँ जैसे मैंने सेटिंग कर रखी है, आप भी इस तरह की सेटिंग कर सकते हैं। देखिए जैसे सबसे ऊपर क्या करना है, अनेबल ऑन किसे करना है, नो इंडेक्स और नो डीपी, ठीक है दोस्तों, इसे भी सेव कर दीजिएगा। उसके बाद दोस्तों achieve and search pages tag इसे आएंगे, इस पर भी यही कीजिएगा, नो इंडेक्स और नो डीपी, ठीक है दोस्तों, सेव कर दीजिएगा। उसके बाद दोस्तों लास्ट आता है पोस्ट एंड पेज टैग्स, अब यहाँ कर दीजिएगा ऑल और यहाँ कर दीजिएगा नो डीपी, ठीक है दोस्तों। ध्यान रखिएगा कि जो लास्ट वाला है पोस्ट एंड पेज टैग्स में आप क्या कीजिएगा, ऑल पे क्लिक कर दीजिएगा और नो डीपी और सेव कर दीजिएगा, ठीक है दोस्तों। ये ये आप सब कर देंगे। उसके बाद आपका यहाँ गूगल सर्च कंसोल आ जाता है। ये देखिए आगे कुछ छेड़ने की आपको ज़रूरत नहीं है, ये जब होगा जब सो आपका मोनोटाइज होगा, यानी आपको जब ऑप्शन मिल जाएगा मोनोटाइजेशन का, आपकी वेबसाइट अप्रूव हो जाएगी, तब आप इसे यहाँ ओपन कर सकते हैं। अब देखिए यहाँ का गूगल सर्च कंसोल पे जाइएगा।
गूगल सर्च कंसोल पे दोस्तों आपको आपकी वेबसाइट की परफॉर्मेंस सारा कुछ पता लग जाएगा। देखिए यहाँ मैं आपको दिखा रहा हूँ ये कि ये मेरी परफॉर्मेंस है। अब यहाँ ओवर, ये सॉरी ओवरव्यू है, परफॉर्मेंस पे जाएंगे, ये देखिए ये हमारी परफॉर्मेंस है, ठीक है दोस्तों। और यहाँ यूआरएल की आप इंडेक्सिंग कर सकते हैं। जैसे देखिए मैंने यहाँ हर पेज की इंडेक्सिंग करती है। और हाँ दोस्तों, एक और सवाल लोगों का बहुत रहता है कि सर क्या हम हर पोस्ट की, जैसे ही हम पोस्ट लिखेंगे उस हर पोस्ट की इंडेक्सिंग करना ज़रूरी है या हम एक ही बार करेंगे? नहीं दोस्तों, जब भी आप पोस्ट लिखेंगे, जो भी नई पोस्ट आप अपने ब्लॉगर पर डालेंगे या अपनी वेबसाइट पर डालेंगे, वर्डप्रेस की वेबसाइट पर, उसकी इंडेक्सिंग करना बहुत ही ज़रूरी है, ठीक है दोस्तों। अब इंडेक्सिंग कैसे करेंगे उसके लिए मैंने एक वीडियो बना रखा है, उस वीडियो का लिंक दोस्तों आपको आई बटन पर मिल जाएगा और डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। अब देखिए इसका साइट मैप मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए यहाँ सक्सेस है, पर दोस्तों ये देखिए बहुत से लोगों का यहाँ प्रॉब्लम क्रिएट हो जाती है। अब ये क्यों होता है दोस्तों, क्योंकि उन्हें साइट मैप जनरेट करना नहीं आता है। तो दोस्तों इस पर मैं एक अलग से वीडियो बना दूंगा कि आप साइट मैप कैसे बनाएं, ठीक है दोस्तों। तो ये अगर आप देखना चाहते हैं तो आप थोड़ा सा इंतज़ार कीजिए और मैं आपके लिए एक अलग से वीडियो बना दूंगा कि साइट मैप कैसे जनरेट करेंगे, ठीक है दोस्तों। तो ये गूगल सर्च कंसोल की है, क्योंकि दोस्तों जब तक आपका वेबसाइट इंडेक्स नहीं होगी, ठीक है दोस्तों, तब तक आपकी वेबसाइट पर कोई ट्रैफिक नहीं आने वाला, ना ही आपकी वेबसाइट सर्च में आएगी। अब देखिए मैं आपको अपना ही दिखा देता हूं, हम स्टैट्स में जाके देखते हैं दोस्तों। ये देखिए ये मेरा ऑल टाइम का व्यू है, कितना व्यू मुझे आ चुका है, टुडे के कितने हैं, यस्टरडे कितने थे, लास्ट मंथ कितने थे, और सॉरी दिस मंथ कितने थे और लास्ट मंथ कितने थे, ठीक है दोस्तों। तो ये आप यहाँ पर देख सकते हैं कि कैसे कैसे व्यूज़ आते हैं, कहाँ कहाँ से ये व्यूज़ आते हैं। और दोस्तों इसके लिए व्यू जनरेटर भी होते हैं, वेबसाइट जनरेटर। अब देखिए मैंने अपनी वेबसाइट का लिंक दोस्तों यूट्यूब के वीडियोस दे रखा है डिस्क्रिप्शन में, तो वहाँ से मुझे काफ़ी लोग देखते हैं इस वेबसाइट को, काफ़ी लोग सर्च करते हैं, ठीक है दोस्तों। तो ये देखिए ज़्यादातर India, Pakistan, France, United State से इस तरह से यहाँ रहता है, ठीक है दोस्तों। तो ये मैं एक बार और दिखा देता हूँ आपको, ये आप देख सकते हैं यहाँ कि ये इस तरह से व्यूज़ यहाँ आपको दिखेंगे, ठीक है दोस्तों। तो ये आप सेटिंग करना आपके लिए बहुत ज़रूरी है। आपको थीम की सेटिंग करनी पड़ेगी दोस्तों। अब थीम की सेटिंग, थीम यहाँ देखिए दोस्तों फ्री की थीम्स बहुत मिलती हैं, बहुत सारी थीम्स हैं यहाँ पर जो आपको फ्री में मिलेंगी। पर दोस्तों आप अगर थीम डाउनलोड करना चाहते हैं, कुछ इनसे हट कर कुछ अलग थीम रखना चाहते हैं, तो आप थीम पर जाइएगा आप, और यहाँ पर जो आपने डाउनलोड की होगी थीम, उस थीम को डाउनलोड करके जब यहाँ कस्टम लिखा है इस पर क्लिक करेंगे, यहाँ लिखा है रिस्टोर, ठीक है। तो रिस्टोर पे जब आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आएगा। अपलोड कर दीजिएगा, जहाँ भी आपने अपनी थीम रखी होगी वहाँ से उसको आप डाउनलोड कर दीजिएगा। अगर आपने अभी तक अपनी थीम नहीं सेट की है तो आप मेरे चैनल पर जाके वो वीडियो देख सकते हैं जिसमें मैंने आपको बताया कि आप अपने ब्लॉगर की थीम कैसे डाउनलोड करें और कैसे उसे सेट करें, ठीक है दोस्तों। तो उसके बाद फिर लेआउट सेटिंग आ जाती है। अब लेआउट सेटिंग दोस्तों, हर जो थीम होती है उस थीम की सेटिंग अलग-अलग होती है। जैसे ये मेरी थीम है, ठीक है दोस्तों, तो इसकी सेटिंग कुछ अलग होगी, जो आप थीम लगाएंगे उसकी कुछ अलग से सेटिंग होगी दोस्तों। तो ये अलग-अलग थीम्स की, हर थीम की अलग-अलग सेटिंग होती है, बस हमें उसे सेट करना होता है, ठीक है दोस्तों। जैसे फूटर होता है, अब दोस्तों फूटर क्या होता है, फूटर होता है ये, ये देखिए सबसे नीचे जो आएंगे ये फूटर रहता है दोस्तों, ठीक है, ये हमारा फूटर रहता है यानी नीचे का पोर्शन, ठीक है दोस्तों। इसी तरह से ये हेडर होता है, ये जो ऊपर का पोर्शन है इसे हेडर कहते हैं, ठीक है दोस्तों। उसकी ये फिर आपके साइड बार रहता है, इसे साइड बार कहते हैं। तो इस तरह से ये सब सारी चीज़ें रहती है। ये देखिए ये लोगो मैंने लगा रखा है, अब ये लोगो कैसे लगता है, क्या होता है दोस्तों, ये सारा कुछ थीम के अंदर जाके ही सेटिंग होती है, ठीक है दोस्तों। तो इस पर भी मैंने एक वीडियो बना रखा है अलग से कि आप लेआउट सेटिंग कैसे करें। तो दोस्तों ये कुछ एक सेटिंग्स हैं जो आपको करना बहुत ही ज़रूरी है ताकि आपकी जो वेबसाइट है वो अच्छी दिखे, प्रोफेशनल दिखे। क्योंकि दोस्तों जब तक आपकी वेबसाइट प्रोफेशनल नहीं दिखेगी तब तक उस पर ना ही व्यूज़ आएंगे और ना ही गूगल उसे आगे लोगों तक पहुंचाएगा। क्यों? क्योंकि उसमें अगर आपकी थीम में या आपकी वेबसाइट में कुछ जान ही नहीं होगी, लोगों को कुछ फ़ायदा ही नहीं होगा, तो उसे लोग क्यों देखेंगे, ठीक है, या गूगल उसे क्यों भेजेगा। तो ये सब चीज़ें रहती हैं दोस्तों। तो अगर आप और जानना चाहते हैं तो आप हमें इंस्टाग्राम या टेलीग्राम पे फॉलो कर सकते हैं दोस्तों। क्योंकि दोस्तों अगर मैं ये सारी वीडियोस सारा कुछ बताने लगा एक ही वीडियो में तो ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा लंबी हो जाएगी। तो दोस्तों <clears throat> मैं फिर से कह रहा हूँ कि अगर आप और जानना चाहते हैं तो आप हमें टेलीग्राम पे या इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं। उसका लिंक दोस्तों आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो दोस्तों फ़िलहाल आज के लिए इतना ही, मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। तो ये थी जानकारी।
देखा आपने, इस तरह से आप अपने ब्लॉगर पे जाकर अपने ब्लॉग पोस्ट की सेटिंग कर सकते हैं, अपने ब्लॉगर की सेटिंग कर सकते हैं, ताकि आपका जो ब्लॉगर है जिस पे आप ब्लॉग पोस्ट लिखे हैं, जो आपने वेबसाइट बनाई है, उस वेबसाइट से आप मोनोटाइज करवा के लाखों या करोड़ों रुपया महीने का कमाए। क्योंकि दोस्तों ब्लॉगर पे वेबसाइट की जो अर्निंग होती है वो बहुत ही डिफरेंट होती है, यूट्यूब से ज़्यादा अर्निंग आपको वेबसाइट पर मिलती है। इसीलिए वेबसाइट बनाइए और लाखों रुपया कमाइए वेबसाइट से। जी हाँ, एडसेंस से या एड मैनेजर से आप कमा सकते हैं, एड से, एड मैनेजर 360 से आप कमा सकते हैं अगर आपकी वेबसाइट रैंक कर जाती है, उसमें मिलियंस में ट्रैफिक आता है। तो दोस्तों ये थी जानकारी। अगर आप और जानना चाहते हैं तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, क्योंकि आपको पता है कि यही प्यार तो हमें मिलता है। And I like your like.